सो, नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बहुत बढ़िया होंगे। सो, आज की जो वीडियो है वो होने वाली है थोड़ी अलग, क्योंकि अभी तक आप यूट्यूब में देखते हैं कि देहरादून में property कहाँ पर लें, पर आज जो वीडियो का टाइटल है वो है देहरादून में property कहाँ पे नहीं लें। तो चलिए वीडियो को करते हैं शुरू। बहुत ही बढ़िया वीडियो होने वाली है, आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। प्लीज़ पूरे वीडियो में बने रहिएगा। Thank you. तो दोस्तों वीडियो की शुरुआत करता हूं मैं अपनी सबसे पहली लोकेशन के साथ। सबसे पहली लोकेशन जहां पर आपको प्लॉट लेने से बचना चाहिए वो है ये एरिया, जो कि है आपका आ, नकरौंदा का कुआं वाला साइड का जो एरिया है, उससे आपको बचना चाहिए। वजह इसकी बहुत ही साफ़ है। वजह यह है कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दोस्तों ये जो फैक्ट्रीज़ हैं यहाँ पर जो है लिक्वर बनता है और यहाँ पर पूरे एरिया में जो है शाम के टाइम पे बहुत ही ज़्यादा दुर्गंध आती है, जिस वजह से आप तो अगर ज़मीन लेकर के यहाँ मकान बना लोगे आपको तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, एक टाइम के बाद आप इसके यूज़ टू हो जाओगे बदबू के, परंतु जो आपके घर में जो रिश्तेदार आएंगे, रिलेटिव्स आएंगे, वो बहुत ही ज़्यादा इससे आपके घर आने से बचेंगे। सो ये काफ़ी ह्यूमिलेटिंग सा हो जाता है और आपको लगेगा कि यहाँ पर जो है मैंने इतनी महंगी ज़मीन ली है। और सबसे कमाल की बात है कि यहाँ पे ज़मीनें भी बहुत महंगी हो रखी हैं दोस्तों। और इसका वजह यह है क्योंकि यहाँ पर पास में ही जो है हमारा हर्रा वाला है और हर्रा वाला के लिए कहा गया है कि ये जो रेलवे स्टेशन है वो यहाँ पर एक नया रेलवे स्टेशन बनेगा आगे चल करके, या अगर कभी मेट्रो आएगी तो इस वजह से यहाँ पे मेट्रो स्टेशन बनेगा। सो इस वजह से यहाँ का रेट बहुत हाई है। और इसके अलावा यहाँ पहाड़ी लोकेलिटी है पूरी की पूरी, तो इस वजह से भी रेट हाई है। परंतु मैं यहाँ पर रेट के हिसाब से, हाई रेट के हिसाब से अगर आपको शाम को बदबू ही सूंघनी है, दुर्गंध ही सूंघनी है, तो फिर मैं तो ये प्लेस बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूँगा। बाकी आपका क्या ख्याल है वो आप कमेंट सेक्शन में डालिएगा। दूसरी जगह जो दोस्तों मैं रिकमेंड करूंगा कि यहाँ पे बिल्कुल भी ज़मीन मत लीजिएगा, वो है ये गुलर घाटी का ये वाला एरिया दोस्तों। अब इस वाले एरिया में प्रॉब्लम क्या है, देखो आपको ग्रीनरी बहुत अच्छी मिलेगी और सब कुछ बहुत ही बढ़िया मिलेगा, वातावरण वगैरह सब बढ़िया है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि दोस्तों इस ग्रीनरी से ना यार हाथी बहुत आते हैं और जंगली जानवरों का हमेशा खतरा बना रहता है। इसके अलावा यहाँ पे ट्रेन रेलवे लाइन जा रही है तो रात भर आपको रेलवे लाइन का टों टों सुनाई देगा। इसके अलावा दोस्तों अगर आप इस साइड की तरफ देखोगे तो यहाँ पर दोस्तों देखिए किस तरह ये जो नदी है वही विकराल रूप धारण करती है। तो अगर इसके आसपास अगर आप लोगे तो बहुत ही आपके लिए डेंजरस की सिचुएशन हो जाती है। बाकी पिकनिक स्पॉट के लिए तो बहुत बढ़िया जगह है ये, आ, लेकिन आ, मैं वैसे रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप महंगे दामों पे इस जगह पे ज़मीन लें।
तीसरी जगह जो दोस्तों मैं बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूँगा वो है ये एरिया जो कि शिमला बाईपास एरिया का है। इसमें ये जो करबरी ग्रांड जो एरिया है या जहाँ पे मानक सिद्ध मंदिर है, इस साइड का एरिया जो है, यहाँ पर मैं बिल्कुल रिकमेंड नहीं करूँगा रहने के पर्पज़ से भी और इन्वेस्टमेंट के पर्पज़ से भी। रीज़न इसका बहुत ही सिंपल सा है कि देखो, रहने के पर्पज़ से अगर आप देखो, सबसे बड़ी प्रॉब्लम मुझे यहाँ पे लगती है वो है आने जाने का कन्वीनियंस। मतलब अगर किसी की अपनी गाड़ी होगी तभी आप लोग यहाँ से देखिए मेन रोड यहाँ पे पहुँच पाती है, ठीक है। और इसके बाद भी यहाँ पे जो है इस रोड का भी आपको क्या भविष्य है ये किसी को नहीं पता, क्योंकि अब यहाँ से जो फोर लेन जाएगा वहाँ से मेन रोड जाएँगे, वहीं से सारी बसें जाएँगी। तो अपने कन्वीनियंस होना बहुत ज़रूरी है और कन्वीनियंस का बड़ा इशू है यहाँ पर, ठीक है। दूसरी चीज़ यहाँ पर यह है कि ये जो नदी है, नदी का नाला है, देखिए कितना सारा बड़ा नाला है यहाँ पर, ठीक है दोस्तों। तो ये कब भर जाए, कब क्या हो जाए, कुछ पता नहीं है इस जगह का। और मैं तो ऐसी जगह पे रिकमेंड नहीं करता जहाँ पर बरसाती नाले इतने सारे आते हों। और प्लस कन्वीनियंस का भी इशू है इस जगह पे। और सबसे बड़ी बात है इस जगह का कोई फ्यूचर भी मुझे नज़र नहीं आ रहा है ख़ासकर, क्योंकि अभी तक जो उसकी रौनक थी वो थी ये रोड, और ये रोड जो है इसका जो है वो अंत होने वाला है फ्यूचर में, क्योंकि फोर लेन बन रहा है, आपको पता ही है कि वहीं से सारी गाड़ियाँ जो हैं वो आएंगी और जाएंगी। ये गाड़ी ये जो है वो ये, ये एज अ सिर्फ अल्टरनेटिव रास्ता बन के रह जाएगा और मुझे नहीं लगता कि आगे चल करके इसमें कुछ आपको अच्छा एप्रिसिएशन मिल पाएगा इस जगह का खासकर, तो इसलिए मैं ये रिकमेंड नहीं करता हूँ। तो दोस्तों जो चौथी जगह है जहाँ मैं अभी प्लॉट लेने से रिकमेंड नहीं करूँगा वो ये है शीशमबाड़ा वाला एरिया, जो कि यहाँ पे शिवालिक इंजीनियरिंग कॉलेज है इसके बगल में आता है। बहुत ही अट्रैक्टिव लगता है दोस्तों ये देखने में, क्योंकि सामने जी यूनिवर्सिटी है, इधर सुशीला मेडिकल कॉलेज बनेगा, यहाँ पे शिवालिक इंजीनियरिंग कॉलेज बनेगा। बहुत अच्छा लगता है एरिया। यहाँ पे धूलकोट के लिए एरिया है, इधर की तरफ आपका ग्राफिक एरा मेडिकल इंस्टीट्यूट बन रहा है। तो काफ़ी अट्रैक्टिव ये एरिया है वैसे, पर जब तक ये शीशमबाड़ा वेस्ट मैनेजमेंट प्लान यहाँ से हटता नहीं है दोस्तों, ये जगह बिल्कुल ही रद्दी के बराबर है, क्योंकि यहाँ पर प्लॉट लेने की बिल्कुल भी सोचिएगा मत, क्योंकि आप बदबू से परेशान हो जाओगे, दुर्गंध से परेशान हो जाओगे, और कोई भी कूड़े वाली जगह में नहीं रहना चाहता इतने पैसे लगाने के बाद। इवन यहाँ पर भी अगर आप देखोगे तो इस साइड, इस वाले एरिया में भी आपको बदबू ही नज़र आएगी। हाँ, अगर ये शीशमबाड़ा वाला एरिया ना होता यहाँ पर तो इस जगह के बराबर कोई जगह नहीं है, ये मैं खुद कहता हूँ, क्योंकि इतने सारे कॉलेजेस, इतने सारे यूनिवर्सिटीज़ बगल में बिल्कुल ग्राफिक एरा मेडिकल इंस्टीट्यूट है यहाँ पर, मतलब ये बहुत ही प्राइम लोकेशन होती है। पर क्योंकि यहाँ पे वेस्ट मैनेजमेंट प्लांट है तो यहाँ पर मैं तो रिकमेंड नहीं करूँगा रहने पर्पज़ से, इन्वेस्टमेंट पर्पज़ से भी मैं रिकमेंड नहीं करूँगा तब तक जब तक ये शीशमबाड़ा वाला एरिया, मतलब ये वेस्ट मैनेजमेंट प्लान यहाँ से हटता नहीं है। सो आप कहने के लिए तो प्लॉट जो जिनको बेचने होते हैं वो कहते हैं कि ये हटने वाला है, ये हटने वाला है, ये हो गया, वो हो गया, लेकिन अभी तक तो मुझे कुछ आसार नज़र नहीं आते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट भी कहाँ कहाँ से हटाएगी ना वेस्ट मैनेजमेंट प्लान। अब यहाँ से हटा के कहीं और लगाएगी, फिर वहाँ पे आपकी प्लॉटिंग शुरू हो जाएगी, तो कहाँ कहाँ से गवर्नमेंट हटाएगी मुझे नहीं मुझे नहीं इसमें लगता कि ये हटाएँगे। हाँ, जब बहुत ज़्यादा आबादी यहाँ पे आसपास होएगी, आज से पाँच साल दस साल बाद या पंद्रह साल बाद, तो शायद हटा सके, लेकिन फ़िलहाल इनिशियली आजकल के टाइम पे तो यहाँ से ये हटना बहुत ही ज़्यादा मुझे मुश्किल नज़र आ रहा है। तो आ, इसीलिए मेरे को ये लगता है कि ये चौथी ऐसी जगह है जहाँ पे आपको ज़मीन नहीं लेनी चाहिए देहरादून में फ़िलहाल। दोस्तों पांचवी ऐसी जगह जो मैं रिकमेंड नहीं करूँगा वो ये है, ये एरिया है, इस एरिया को बोलते हैं आप बाजा वाला मसंद वाला, ये एरिया कड़ी कैंट की साइड है। यहाँ पर मैं इसलिए रिकमेंड नहीं करूँगा, पहला पहला रीज़न तो यही है जो आपको सामने दिख रहा है, यह है सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट। तो यहाँ पे सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट बना रखा है सरकार ने। दूसरा रीज़न है ये देखिए इस तरह से जो नदी है यहाँ पे बहुत ज़्यादा क्लाउड बर्स्ट होता है, और जब ये यहाँ पे बहुत ज़्यादा बारिश होती है ना दोस्तों, तो ये नदी बहुत विकराल रूप धारण कर लेती है। तो अगर आप इस तरह के एरिया में अगर मकान लेते हैं तो काफ़ी ज़्यादा आप देखिए ये लोग कितने डेंजर में हैं इस वक्त। तो आप खुद सोचिए कि आप कितनी रिस्की जगह पे ज़मीन ले रहे हैं। दूसरी बात यह है कि ये एरिया लेपर्ड वाला एरिया भी है, ये देखिए पीछे एफ आर आई है, और आपको तो पता ही है एफ आर आई में आ, हर रोज़ मतलब हर, हर महीने कोई ना कोई खबर आती है कि लेपर्ड घूम रहा है, ये घूम रहा है, जंगली जानवर दुनिया भर के हैं। तो एक तो प्रकृति का यहाँ पर बहुत ज़्यादा कहर होता है बरसात के टाइम पे। दूसरी बात यह है कि यहाँ पे सीवरेज सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट भी है। तीसरी बात यह है कि यहाँ पर एनिमल्स प्रोन एरिया भी है, ठीक है। सो बाकी आपकी अच्छा है, आपकी मर्जी है, मेरा काम था आपको बताना। सो आप लोगों को कैसी वीडियो लगी मेरी मुझे कुछ ज़रूर बताइएगा। कोई अगर आपको और एरियाज़ बताने हों तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर डालिएगा कि ये एरिया भी बहुत डेंजरस है, यहाँ पे भी ज़मीन लेने से बचें। So thank you so much for watching this video. अंत तक बने रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, गुड बाय, टाटा।